बहुत ज़्यादा hairfall हो रहा है, बालों में dandruff की समस्या हो गई है और बाल रूखे, बेजान और अनसुलझे से नज़र आ रहे हैं। तो चलिए आज आपकी दोस्त एक ऐसे ही नए प्रोडक्ट रिव्यू के साथ आई है जो आपके इस प्रॉब्लम को सुलझाएगी। तो प्लीज़ वीडियो पे बने रहिए और वीडियो को फुल वॉच करिए। हाय व्यूवर्स, कैसे हो आप? आशा करते हो आप सभी अच्छे होंगे। आज जो मैं प्रोडक्ट की रिव्यू लेकर आई हूँ उसका नाम है sunny herbal arnica shampoo. Video को स्टार्ट करने से पहले इसके बारे में थोड़ी सी जानकारी इकट्ठा कर लेते हैं कि इसके अंदर क्या क्या इंग्रेडिएंट्स डाले गए हैं और जो इंग्रेडिएंट्स डाले गए हैं वो हमारे बालों के लिए कितना हेल्पफुल है। चलिए पहले इंग्रेडिएंट की बात करते हैं जो कि है आर्निका। आर्निका बालों को झड़ने से रोकती है, dandruff की समस्या को ख़त्म करती है, प्रीमेच्योर ग्रेइंग को रोकती है, बालों में ड्राइनेस की समस्या को दूर करती है और उसे नरिशमेंट देती है। नेक्स्ट इंग्रेडिएंट्स की बात करते हैं तो वो है कैंथेरिस। कैंथेरिस स्कैल्प इरिटेशन को कम करती है, hairfall को रोकती है और स्कैल्प में ठंडक बनाए रखने में मदद करती है। इंग्रेडिएंट जो इसके अंदर डाले गए हैं वो है कोकोमिडो प्रोपाइल बेटाइन। ये झाग बनाने का काम करती है। तो है वो है sodium P E G seven olive carboxylate. ये shampoo में फॉर्म बनाता है और प्रोडक्ट को ख़राब नहीं होने देता। इंग्रेडिएंट की बात करें तो वो है पॉलीक्वाटरनियम सेवन। ये प्रोडक्ट में वेलवेटी फील लाता है और प्रोडक्ट में मॉइस्चराइजेशन का काम करती है। इसमें और भी बहुत सारे इंग्रेडिएंट्स डाले गए हैं, जैसे कि हो गया आपका coco di ethanol amide, coco mono ethanol amide, olive oil P E G seven ester और P E G one fifty. ऐसे ही बहुत सारे इंग्रेडिएंट्स इसके अंदर डाले गए हैं जिसके काम एक जैसे हैं, जो कि झाग बनाने का काम करता है और प्रोडक्ट को ख़राब नहीं होने देता। इसको खोल के देखते हैं कि इसके अंदर किस तरह का लिक्विड है और इसके स्मेल कैसी है। इसको इस तरह से खोलते हैं, इसके अंदर एक कैप रहता है, उसको आप निकाल दीजिए और यहाँ पर पुश करेंगे तो आपका वो ओपन हो जाएगा। देखिए इस तरह का ये ग्रीन कलर का shampoo. स्मेल की बात करें तो बहुत ही प्लेजेंट स्मेल है, कोई ऐसा स्मेल नहीं आता कि जो आपको परेशान करे। इसके ओवरऑल यूज़ की बात कर लेते हैं तो आर्निका और कैंथरिस से बना ये shampoo बालों को झड़ने से रोकती है, dandruff को दूर करती है, बालों में शाइन और मॉइस्चर को बनाए रखती है और ये एक पीएच बैलेंस shampoo है जो कि बालों को सॉफ्ट और लस्टरस और शाइनी बनाती है। प्राइस और क्वांटिटी की बात कर लेते हैं तो ये टू फिफ्टीन रुपीज़ में टू फिफ्टी एम एल का पैक आता है।
अगर आपके बाल बहुत ज़्यादा झड़ रहे हैं तो अगर ऊपर से हम लोग लेपा पोती करेंगे और जैसे कि तरह तरह के पैक लगा लिए, shampoo लगा लिए, तो उससे थोड़े दिन के लिए बाल रुकेंगे, लेकिन फिर आपके hairfall स्टार्ट हो जाएंगे। तो उसके लिए क्या करना चाहिए, हमें अंदर से भी अपने बॉडी को डिटॉक्सीफाई करना चाहिए, तभी जाके hairfall की समस्या काफ़ी हद तक कम होती है। किसी भी समस्या का समाधान एक दिन में नहीं होता, थोड़ा समय लगता है। अगर hairfall हो रहे हैं तो उसे ठीक होने में भी समय लगेगा। और अगर आप herbal चीज़ों का इस्तेमाल करते हैं लंबे समय तक तो रिज़ल्ट आपको देखने को ज़रूर मिलेगा। मेरा वीडियो आपको पसंद आए तो प्लीज़ लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा और सामने पड़े बेल आइकन को दबाना बिल्कुल भी मत भूलिएगा, ताकि मैं ऐसे ही नए नए प्रोडक्ट के रिव्यू आप तक लाती रहूं। आज के लिए बस इतना ही। मैं फिर मिलूंगी एक नए प्रोडक्ट के साथ अपने नए वीडियो पर। बाय बाय दोस्तों।